नमस्कार दोस्तों, हम लोग आज समझते हैं मैप में एक टॉपिक srilanka के बारे में। देखिए, srilanka का जो पुराना नाम था वो सिलोन था, पुराना नाम सिलोन था। 1972 में इसका नाम बदलकर lanka हो गया। और 1978 में जब राजवर्धनी पक्ष की सरकार आई तो 1978 में इसका नाम, इसके नाम के आगे सम्मानजनक पूर्वक श्री जोड़ दिया, उसी समय उसका नाम srilanka हो गया। वर्तमान में अभी srilanka है इसका। अब देखिए srilanka का ये जो मैप है, srilanka का ये जो मैप है, srilanka का जो मैप जो है किस आकार का है? ये आंसू की तरह है, आंसू के आकार का है। किस आकार का है? आंसू के आकार का है। अब देखिए, देखने से भी पता चलेगा आंसू के जो कानता है, कानने के बाद गिरता है, वो आंसू की तरह हो जाता है, ठीक है। अब देखिए srilanka को अगर हम लोग पढ़ेंगे तो srilanka का जो पुराना नाम था, srilanka का पुराना नाम सिलोन, इसके बाद lanka, इसके बाद 1978 में राजवर्धनी पक्ष की सरकार आई, उन्होंने, सॉरी राजवर्धनी पक्ष शायद था, हाँ राजवर्धनी पक्ष, मैं पूर्णतः जो है कंफर्म नहीं हो पा रहा हूँ। 1978 में जो है इनका नाम बदलकर srilanka कर दिया। अब देखिए ये srilanka का, हम लोग srilanka के छोटे-छोटे चीज़ों के बारे में हम लोग पहले अध्ययन करेंगे, इसके बाद हम लोग इंटरनेशनल रिलेशन को समझेंगे srilanka के बारे में, ठीक है। srilanka का इंटर, इंटरनेशनल रिलेशन को समझेंगे। अब देखिए srilanka जो है, srilanka की जो पहला राजधानी थी, srilanka की जो पहला राजधानी थी वो अनुराधापुर था। srilanka की जो सबसे पुरानी राजधानी अनुराधापुर था। अब आप जो है लिखते रहिएगा, हम जो बोलेंगे आप लिखते रहिएगा। देखिए srilanka थोड़ा क्या होता है कि अगर हम इसके इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ेंगे तो srilanka का इंटरनेशनल रिलेशन क्या हो जाता है, बड़ा हो जाता है, बड़ा टॉपिक्स हो जाता है। हम नहीं चाहेंगे कि एक ही वीडियो में सब कोच कांच लें, तो हम अलग अलग वीडियो, अलग अलग वीडियो में हम इंटरनेशनल रिलेशन इससे अलग हो सकता है, या नहीं तो इसी में कुछ रहेगा तो हम कुछ चर्चा कर देंगे, इसमें कुछ अगला वीडियो में चर्चा कर देंगे। तो आपको पढ़ना है, क्या टेंशन है, मैप अगर पढ़ रहे हैं तो srilanka का आकार किस तरह है बचवा, आंसू की तरह है, ठीक है। अब देखिए सब जगह ब्रिटिश, ब्रिटिशर्स का कब्जा था, भारत पर भी कब्जा था, मालदीव पर भी कब्जा था। पहले पाकिस्तान तो था नहीं, जब भारत, जब भारत अपना आज़ादी का वर्षगांठ मना रहा था तब पाकिस्तान पैदा हुआ। तो उसी तरह सारे जितने भी अगल बगल कंट्री थे सारे पर ब्रिटिशर्स का कब्जा, यानी ब्रिटिश का कब्जा था। और ये जो srilanka पर है, srilanka पर किसका कब्जा था? srilanka पर पहले पुर्तगीज का कब्जा था। पुर्तगीज कौन थे? पुर्तगाल के थे। कहाँ थे पुर्तगाल? तो यूरोप का एक देश है, वहाँ पुर्तगाल रहने वाले को पुर्तगीज कहा जाता है, ठीक है। और इसके बाद हॉलैंड, हॉलैंड के रहने वाले, रहने वाले आदमी को डच कहा गया। डच भाषा ज़्यादा बोलता है इसलिए डच कहा गया। जिस तरह भारत के, भारत के वासी को भारतीय कहा जाता है, तो उसी तरह सबसे पहले इस srilanka पर, ये जो srilanka पर है ना, srilanka पर पहले पुर्तगीज ने कब्जा किया, इसके बाद डच ने कब्जा किया, इसके बाद सबों को थूर थार के कौन, ब्रिटिश ने कब्जा कर लिया, ब्रिटिश कब्जा कर लिया। क्योंकि ब्रिटिश बहुत शक्तिशाली हो गए थे। आपको अगर ये मॉडर्न history में, ये आपका मॉडर्न history का टॉपिक्स है, तो ब्रिटिश का कब्जा था। इसके उसी तरह srilanka को भी तो आज़ादी मिली। srilanka को 4 जनवरी 1948 को आज़ादी मिली, जबकि भारत को 15 अगस्त 1947 को आज़ादी मिली। यानी कि srilanka भी भारत की तरफ फॉलो कर रहा था। जहां अगर भारत में आंदोलन चल रहा था, भारत छोड़ो आंदोलन, तो srilanka में भी उसी तरह का आंदोलन चल रहा था। यानी कि ये जो है सीख किससे रहा था, भारत से। यानी कि भारत क्या था, इसका गुरु था, ठीक है, इसे सीख रहा था। अब देखिए 4 जनवरी 1948 को srilanka को आज़ादी मिली और srilanka की राजधानी पहले, अगर srilanka की राजधानी पहले जो था अनुराधापुर था, इसके बाद प्राचीन राजधानी, प्राचीन भारत में उसकी जो राजधानी थी अनुराधापुर था। इसके बाद केडी बना। केडी देखिए कहाँ है, kandy. और देखिए ये kandy बीचे बीच में है kandy. इसके बाद kandy के बाद कोलंबो बना, कोलंबो के बाद जो है जयवर्धनेपुरम बना। जयवर्धनेपुरम आपका कहाँ की जगह पर है, इस जगह पर है आपका जयवर्धनेपुरम, ठीक है। पहला, पहला राजधानी कहाँ था, प्राचीन राजधानी अनुराधापुर, इसके बाद kandy, इसके बाद कोलंबो, इसके बाद आपका राजधानी क्या हुआ, जयवर्धनेपुरम। अभी वर्तमान में राजधानी क्या है, जयवर्धनेपुरम है, ठीक है। ये सब चीज को समझना है और छोटा छोटा एक आध दो क्वेश्चन खुदरा खुदरी में पूछ देता है, ठीक है। तो ये समझ के srilanka के बारे में। अब देखिए srilanka के उत्तरी भाग जो है, हम इसको मिटा देते हैं, मिट जाता है आसान से। srilanka के उत्तरी भाग को है, है यहाँ है बीचा में को, सॉरी ऐसे हम खींचेंगे, हाँ, इस तरह बीचा में को पहाड़ है, बीचा में क्या है, पहाड़ है। srilanka के ऊपरी ऊपरा वाला भाग को है, है, है ऊपरा वाला जो भाग है इसको जाफना कहा जाता है। क्या कहा जाता है, जाफना। यहाँ भाषाई के आधार पर विभाजन है। ये जाफना में तमिल लोग रहते थे। अब देखिएगा, समझिएगा, एक एक हम इंटरनेशनल रिलेशन को भी घुसेड़ रहे हैं, लेकिन इसमें अगला वीडियो में बताएंगे तो ज़्यादा बेटर बताएंगे। एकरा में हम खाली अभी फिजिकल मैप के बारे में चर्चा करेंगे और जो मतलब जगह के बारे में हम बता देंगे, ये वे वे एक्स वाई जेड जो है इसमें। तो srilanka के ऊपरी यानी उत्तरी भाग को जाफना, देखिए यहाँ लिखा भी है जाफना, जाफना। और यहाँ जो रहते थे, यहाँ तमिल लोग रहते थे, तमिल बोलने वाले लोग रहते थे। देखिए srilanka में जो है ना दो ही भाषा, एक तमिल और इधर के जो लोग थे वो सिंहली बोलते थे, सिंहली भाषा बोलते थे। आप अगर टेंथ का बुक पढ़े होंगे तो उसमें अच्छा से चर्चा किया गया है Polity, टेंथ के Polity बुक में।
तो यहाँ जो है, यहाँ जो है ये लोग क्या बोलते हैं? तमिल। और यहाँ निचले भाषा में क्या बोलते हैं? सिंहली बोलते हैं। अब देखिए इस पहाड़ से जाने के लिए, अच्छा पहाड़ के बीचों बीच, पहाड़ के बीचों बीच जाने वाले रास्ता को क्या कहते हैं? दर्रा। चोकर नहीं, दर्रा, दर्रा बोला जाता है, पास। इंग्लिश में क्या बोला जाता है? पास, ठीक है। दर्रा, खाने वाला दर्रा नहीं बाबा, गैया के खिलाने वाला दर्रा नहीं, दर्रा। तो यहाँ जो दर्रा है, इस जगह पर एक दर्रा है जिसका नाम है एलिफेंटा दर्रा। एलिफेंटा द्वीप नहीं, एलिफेंटा द्वीप अलग है, एलिफेंटा दर्रा है। इसका नाम क्या है? एलिफेंटा दर्रा, ठीक है। यानी कि srilanka के बीचों बीच जो पर्वत है ना, ये पश्चिमी घाट देख रहे हैं, ये पश्चिमी घाट देख रहे हैं, यही पश्चिमी घाट का विस्तार है srilanka में। ये पश्चिमी घाट का विस्तार कहाँ तक गया? srilanka में। तो srilanka के बीचों बीच में किस पर्वत का विस्तार है? पश्चिमी घाट, यानी कि भारत के ही पर्वत पठारों का विस्तार है srilanka के बीचों बीच भाग में। और इस, अब देखिए पहाड़ को अगर मान लीजिए ये हमारा घर है, या इधर ये, ये मान लीजिए मेरा घर और इधर किसी अपने वाले घर रहे, तो हम यहाँ बीच में पहाड़ है तो जाएंगे कैसे को? तो ऐसे हेल हेल के थोड़ी जाएंगे, मतलब ऐसे चढ़ चढ़ के थोड़ी जाएंगे। तो यहाँ एगो रास्ता काट देंगे, बीच में रास्ता काट देंगे, तो दोनों पहाड़ के बीच के रास्ता को क्या कहते हैं? दर्रा कहते हैं। तो यहाँ दर्रा, कौन सा दर्रा? एलिफेंटा दर्रा। यानी एलिफेंटा दर्रा जाफना और srilanka को मुख्य srilanka के भूमि को जोड़ देता है। ये srilanka था, ये भूमि क्या था? srilanka, ठीक है। srilanka का जो है, srilanka जैसे भारत की सबसे लंबी नदी कौन सा है? गंगा, गंगा है। तो उसी तरह srilanka की सबसे लंबी नदी, सबसे लंबी नदी जो है वो महावली गंगा है, जो ट्रिंकोमाले, ट्रिंकोमाले यहाँ एक, यहाँ, यहाँ से निकलती है। कहाँ से निकलती है? ट्रिंकोमाले, देख पा रहे हैं ट्रिंकोमाले, ये देखिए ट्रिंकोमाले यहाँ से। महाबली गंगा कहाँ से निकलती है? ट्रिंकोमाले के पास से निकलती है महाबली गंगा। ये srilanka की सबसे लंबी नदी है, 335 किलोमीटर इसकी दूरी है, ठीक है, यानी कि 335 किलोमीटर की लंबाई है। srilanka जो है ना, srilanka जो है कहाँ है? srilanka एक द्वीपीय देश है जो हिंद महासागर में स्थित, हिंद महासागर में स्थित है। कहाँ स्थित है? तो भारत के दक्षिण में। ये ऊपरा क्या हो गया? उत्तर, निचुआ क्या हो गया? दक्षिण, और हेना क्या हो गया? पश्चिम, और हेना क्या हो गया? पूरब। समझ रहे हैं कि नहीं? ये हो गया आपका पूरब, ये पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, ठीक है। तो ये द्वीपीय देश। अब देखिए एक चीज याद रखिएगा, कि यहाँ जो है ये जो srilanka है, हिंद महासागर की मोती कहा जाता है। हिंद महासागर की मोती कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि जितना भी व्यापार होता है, जितना भी समुद्री व्यापार होता है, भारत के जितना भी समुद्री व्यापार होता है यहीं srilanka से होता है। अब देखिए, अब हमको जैसे जो है, हमको यहाँ से अगर हमको केरल से ये तिरुवनंतपुरम से हमको जाना है यहाँ पुडुचेरी, तो हम कैसे जाएंगे? इधर घूम के जाएंगे, न कि यह बीच में घुस जाएंगे। ऐसे तो है यहाँ समुद्र है, लेकिन यहाँ समुद्र गहरा नहीं है। यहाँ समुद्र क्या है? गहरा नहीं है। यहाँ का जहाजवा पेंदिए टकरा जाता है, तो जहाजवा पेंदिया जब टकराता है तो इसलिए यहाँ भारत को क्या करके किस तरह से जाना पड़ेगा? घूम कर जाना पड़ेगा। और है, है निचुआ में जो है यहाँ आपका हम्बनटोटा बंदरगाह है। यहाँ पता है कौन है? यहाँ जो है वही आदमी है जिससे हमारा नाता अच्छा नहीं रहता है। यहाँ चाइना, ये बंदरगाह जो है चाइना कब्जा कर लिया है। और कैसे क्यों कब्जा किया? चाइना ले लिया है, लीज पर कब्जा क्या करेगा, दे दिया है इसको srilanka. हम बताए ना, छोटका छोटका देश जो है ना बड़ी खचड़ा होता है। ई जाएगा, पैसा जाएगा मांगने के लिए, ए देना दस टका है तुम्हें, अरे है तो की भेलो तोरा के, तो दस टका उसको देगा। इसके बाद बोलेगा कि हम तुमको ब्याज नहीं देंगे। कितना ब्याज देगा? दो परसेंट। फिर बोलेगा क्या अरे तो ठीक है दो परसेंट दीजिएगा हमको, तब तुम चाइना से ही ले लेते हैं, वो हमको एक परसेंट में दे रहा है। यही सब हाल है छोटका छोटका देश, बड़ी खचड़ा होता है। और ये लोग जो है अब srilanka को अब दरकिनार नहीं कर सकते हैं। srilanka भी हमारे भारत की सुरक्षा में सबसे बड़ा योगदान है srilanka का, मालदीव का योगदान है, srilanka का योगदान है। क्योंकि अगर srilanka, अगर देखिए srilanka अगर मान लीजिए हमसे बिछड़ जाए, srilanka किसी दूसरे देश के प्रभाव में आ जाए, तो इधर से क्या हो जाएगा, चाइना और पाकिस्तान का एंट्री हो जाएगा। अब देखिए एक भारत को तो ई क्षेत्र में तो पहले चुनौती ही चुनौती था, अब ये भी क्षेत्र में चुनौती ही चुनौती रह जाएगा। तो वैसे तो खैर कोको द्वीप पर तो चाइना आ ही गया है, हम्बनटोटा पर आ ही गया है, यहाँ आई हेवन बंदरगाह पर तो यहाँ बना ही रहा था, हमने आपको पिछला वीडियो में बताया था, मालदीव वाला वीडियो में यहाँ बना है, लेकिन वो अब जो है वो उस पर अब खत्म होगा। आई हेवन बंदरगाह वो ठिसुआ गया, उसको नहीं मिला। अब यहाँ ग्वादर, जो पाकिस्तान का ग्वादर बंदरगाह है, पाकिस्तान कौन चीज ऐसा है जो उसको नहीं देगा, सब दे देगा, पाकिस्तान लुटा देगा पूरा पाकिस्तान, समझे कि नहीं। तो ग्वादर बंदरगाह तो दे दिया है। अब देखिए भारत, भा, यानी कि भारत को किस तरह घेर रहा है चाइना, देखिए चारों तरफ से घेर रहा है। अगर मान लीजिए चाइना का यहाँ पूरी तरह कब्जा हो गया, अगर चाइना पूरी तरह कब्जा हो गया, अगर भारत का जहाज इधर से इधर जाएगा तो मार नहीं देगा, युद्ध के समय में इधर जाएगा तो यहीं से, यहीं से जो है उसको तहस नहस कर देगा भारत इंडियन कोई भी जहाज को। तो उसी तरह भारत, ये srilanka भी जो है हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है समुद्री तटीय रक्षा में, सुरक्षा में।
अब इसे इसलिए srilanka को जो है हिंद महासागर की मोती कहा जाता है। यहाँ देखिए इस जगह पर एक कोलंबो बंदरगाह है, कोलंबो बंदरगाह है, और ये कोलंबो बंदरगाह समुद्री परिवहन के लिए महत्वपूर्ण भूमिका है। मतलब कोई भी चीज को समुद्री व्यापार परिवहन का व्यापार करते हैं तो यहाँ महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। कहीं भी हम लोग इधर से अगर हमको, हम लोग को इधर लाना है ना सामान, तो यही बंदरगाह पर रोकते हैं, यही बंदरगाह से यहाँ से हम लोग ले जाते हैं, भारत ले जाते हैं, ठीक है। अब देखिए, अब हम लोग थोड़ा समुद्र के बारे में, यहाँ के समुद्र के बारे में पढ़ते हैं। तो हमने आपको बताया था फर्स्ट मैप के क्लास में, जहाँ समुद्र ज्यादा गा-, गाढ़ा होगा वहाँ नीला, नीला रंग क्या होगा, पंछी छोरो नीला होगा, कम नीला होगा। जहाँ ज्यादा गाढ़ा होगा वहाँ नीला गाढ़ा होगा, पूरा मतलब, हम्म, ज्यादा नीला होगा। तो उसी तरह देखिए यहाँ चरका चरका कम नीला है, तो इधर समुद्र की ऊंचाई क्या होती है, कम है। तो उसी तरह इधर जो है, इधर जो है palk bay है, यानी कि पाक की खाड़ी है, पाक पी, पी ए एल के पाक, पाक नहीं पोम्याकार को पाक, पाकिस्तान वाला पाक नहीं, पाक, पाक की खाड़ी इधर उत्तर की तरफ में है। और इन निचुआ की, निचुआ में मन्नार की खाड़ी है। मन्नार की खाड़ी में गल्फ ऑफ मन्नार, खाड़ी गल्फ किसे कहते हैं, तो अगर कहीं पानी जो है, अगर पानी जो है किसी उती में घुस जाए, छोटे से रास्ता में घुस जाए, तो उसे क्या बोलेंगे हम लोग, क्रीक। बड़का रास्ता में उसे गल्फ, रोज बड़ा हो जाए बे, उसके बड़ा भी हो जाए बीच, चंद्राकार जैसा हो जाए तो उसको बीच, इसके बाद सीधा सीधी हो जाए तो उसको, अ, सॉरी, अगर चंद्राकार हो जाए तो उसको बाइट, अगर सीधा सीधी हो जाए तो उसको बीच कहेंगे। तो उसी तरह यहाँ देखिए, यहाँ ई जो है, यहाँ मन्नार है, और ये देखिए यहाँ बगलवा में, बगलवा में जो है यहाँ मन्नार द्वीप है। अब देख पा रहे हैं मन्नार द्वीप, srilanka के, srilanka के इस जगह पर जहाँ एक ग-, ये जो srilanka का देखना क्षेत्र, यहाँ जो है srilanka, srilanka, यहाँ मन्नार का द्वीप है, मन्नार द्वीप है। और ये मन, इसी मन्नार द्वीप के नाम पर यहाँ बगल के, ये मन्नार द्वीप क्या है, ये समुद्र के, यहाँ जो समुद्र है इसके बगल में है, तो इसलिए इसी के नाम पर पड़ा गल्फ ऑफ मन्नार, मन्नार की खाड़ी इसी के नाम पर पड़ा। ये है आपका मन्नार की खाड़ी, गल्फ ऑफ मन्नार। और ये पाकिस्तान, इसका मन्नार की खाड़ी नाम क्यों पड़ा, क्योंकि इसके बगल में एक मन्नार नाम का द्वीप है, इसलिए वहां के बगल वाले समुद्र का नाम क्या पड़ गया, मन्नार की खाड़ी, बे ऑफ बंगाल। तो ये बंगाल के बगलों में है, इसलिए नाम इसका बे ऑफ बंगाल पड़ गया। अब पूछिएगा अरब सागर इसका नाम क्यों पड़ा, तो मर्दे अरब सागर हो गया, नाम दे दिया, तो कोई किसी किसी का नाम पड़ जाता। एकलौता ऐसा सागर है, महासागर है जो इंडिया के नाम पर पड़ा, इंडियन ओशियन, और किसी देश के नाम पर नहीं पड़ा है। भारत ही एक ऐसा देश है जिसके नाम पर इंडियन ओशियन पड़ा, यानी कि महासागर का नाम पड़ा। कोई ऐसा देश नहीं है। हम लोग सोचिए हमारे भारत ने क्या, भगवान ने भारत बहुत अच्छा डाउनलोड किया था। आप देखिए ना, उपराम पर्वत, हिमालय, अरे हिने जो है बे ऑफ बंगाल, इधर मतलब हिंद महासागर, इधर आपका अरब सागर। अरे भगवान ने लाया इधर भारत को, चल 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 चल, भारत को ऐसे ऐसे करके बैठा दिया। जिस तरह बचवा जो खेल, बचवा खेलनवा वाला नहीं समझवा है, जिस तरह वो खेल के वो सेट करने वाला, रंगा भरने वाला है, उसी तरह भारत को भगवान ने बड़ा अच्छा तरह से सजाया है। देखिए जाफना के नीचे मन्नार नाम का एक द्वीप है, इसी के नाम, इसी के नाम पर मन्नार की खाड़ी पड़ा। मन्नार की खाड़ी व पाक हमने आपको ये बता दिया है। तमिलनाडु के तट पर देखिए, तमिलनाडु के तट पर मन्नार की खाड़ी में के बीच में एक पंबन द्वीप है। आप अगर नक्शा में देखिएगा तो पंबन द्वीप नहीं दिखाएगा। हाँ देखिए हम बगल में दिखा रहे हैं, देखिए ये पंबन द्वीप है, देखिए भुकुर भुकुर लाइटवा जो जल रहा है वही पंबन द्वीप है, देख लीजिए। देखिए तो कहाँ है तमिलनाडु के। अब देखिए तमिलनाडु से मन्नार, अब देख पा रहे हैं आप, देखिए एकदम ध्यान से उसको देखिए, तमिलनाडु के तट पर, तमिलनाडु के तट पर मन्नार की खाड़ी के बीच में, मन्नार की खाड़ी के बीच में जमीन सा उठल जमीन है, मतलब समुद्र में घुस गया है देखिए। और वही एक पंबन द्वीप है, उसी पंबन द्वीप वहां देखिए द्वीप मतलब द्वीप क्या होता है, स्थल के भाग को द्वीप कहते हैं। हम देख एकदम मैप को आप गौर से देखिए, पंबन द्वीप है, भुकुर भुकुर कर रहा है लाइटवा, जो लड़का लाइटवा भुकुर भुकुर कर रहा है, देख रहे हैं। वो पंबन द्वीप पर, पंबन द्वीप पर ही रामेश्वरम एक जगह स्थित है, ठीक है। अरे इसलिए इस पंबन द्वीप को रामेश्वरम द्वीप भी कहते हैं। ये पंबन द्वीप को क्या बोलते हैं, रामेश्वरम द्वीप कहते हैं। पंबन द्वीप के पूर्वी भाग में धनुषकोडी है। देखिए वो पिलका, वो हरियाकार रंगा नियर वो भुकुर भुकुर कर रहा है, देखिए देखिए कर रहा है कि नहीं, धनुषकोडी है, धनुषकोडी है। पंबन द्वीप के पूर्वी भाग में क्या है, धनुषकोडी है, जहां से Ramsetu पुल शुरू होता है। यहीं से एक पुल बनाया था भगवान राम। हिंदू धर्म के अनुसार भगवान राम ने मैया सीता को लाने के लिए एक पुल बनाया था जिसे Ramsetu पुल कहा जाता है। और ईसाई और क्रिश्चियन, सॉरी ईसाई और इस्लाम धर्म के अनुसार इसी पुल का नाम जो है दूसरा, मतलब इसी Ramsetu को आदम या एडम्स का पुल कहा जाता है, एडम्स का ब्रिज कहा जाता है। उसके पीछे क्या रीजन उतना जानना जरूरी नहीं है, ठीक है। तो Ramsetu का तीन नाम है, आप आदम का पुल कहिए या adams bridge कीजिए, ठीक है। कई ऐसा है, कई मिथक है, आप कोई मानता कि भगवान राम ने बनाया था, कई हजार, तीस फुट चौड़ा है, तीस फीट चौड़ा है वो पुलवा, समझे कि नहीं। अब देखिए वो कब बनाया था उसको, अब देखिए हिंदू धर्म के अनुसार कुछ कहता है तो धर्म की बात हम लोग नहीं करते हैं, हम लोग धर्म को दरकिनार करते हुए हम लोग अपना टॉपिक्स पर चलते हैं। तो पंबन द्वीप पर ही रामेश्वरम स्थित है, इसलिए पंबन द्वीप को रामेश्वरम द्वीप भी कहते हैं। और इसी पंबन द्वीप के पूर्वी भाग में धनुषकोडी है। देखिए हरका जो भुकुर भुकुर लाइटवा कर रहा है वहीं धनुषकोडी है। कहाँ है रामेश्वरम और कहाँ है धनुषकोडी। धनुषकोडी जहां से Ramsetu, कहां से Ramsetu कहां शुरू होता है? धनुषकोडी से शुरू होता है। और धनुषकोडी से शुरू होकर कहां जाता है? srilanka के तलाई मनार तक जाता है, तलाई मनार तक जाता है। तलाई मनार, देखिए तलाई मनार कहाँ है, एकदम ध्यान से देखिए तलाई मनार। फिर उसमें भी भुकुर भुकुर कर रहा है, देखिए दूसरा पिलका लाइटवा, देखिए उसमें पिलका लाइटवा भुकुर भुकुर कर रहा है। तो तलाई मीनार मनार तक Ramsetu कहाँ से जाता है? धनु, धनुषकोडी से, धनुषकोडी से कहाँ जाता है? तलाई मनार तक। मन्नार द्वीप तक नहीं जाता, तलाई मनार नाम है, तलाई मनार, ठीक है। Ramsetu को हम आदम का पुल भी कहते हैं, एम एडम का ब्रिज भी कहते हैं। तो आप ने, आप नक्शा में देख पा रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोगों ने क्या पढ़ा, हम लोग हम लोग देखते हैं सब, फिर से रिकॉल मारते हैं। तो srilanka का पुराना नाम सिलोन, सिलोन के बाद क्या हुआ, सिलोन के बाद lanka, lanka के बाद वो इसका नाम बदलकर srilanka हो गया। इसका आकार किस तरह है? आंसू के आकार की तरह है। srilanka का जो आकार है वो आंसू की तरह है। यहाँ पहले पुर्तगीज, डच और ब्रिटिश ने कब्जा किया। अंत में चार, अंत में 4 जनवरी 1948 ईस्वी को ब्रिटिश से आज़ादी मिली। आप अगर इसको हम, हम तो ऐसे हम बता ही दिए, आप अगर इसको उतारना चाहते हैं या स्क्रीनशॉट जो लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं, लेकिन हम फिर एक पह-, एक बार पहले हम इसको पढ़ देते हैं। तो srilanka के बीचों बीच में कौन सा पहाड़ है? पश्चिमी घाट विस्तार है, पश्चिमी घाट का विस्तार। अब पश्चिमी घाट कहीं डूब गया है, कहीं डूब गया, समुद्र में डूब गया और फिर उठ गया, srilanka में उठ गया, तो वहाँ जो है समुद्री, आपका पश्चिमी घाट का वहाँ विस्तार है। तो उसी पश्चिमी घाट में एक दर्रा है जिसका नाम क्या है? एलिफेंटा दर्रा है, ठीक है। एलिफेंटा दर्रा सा-, srilanka को जापान से जोड़ता है। यहाँ srilanka की सबसे लंबी नदी कौन सा है? महाबली गंगा, यानी कि गंगा भारत की सबसे बड़ी नदी और srilanka की सबसे बड़ी नदी आपका महाबली गंगा हो जाएगा, ठीक है। srilanka को हिंद महासागर की मोती कहा जाता है। srilanka के पश्चिम में कोलंबो बंदरगाह है। और देखिए हम्बनटोटा, हम्बनटोटा बंदरगाह को हम छोड़ दिए, आप यहाँ लिख लीजिएगा कि srilanka के पश्चिम में कोलंबो बंदरगाह है और जस्ट सबसे दक्षिण में, सबसे srilanka के सबसे निचुआम दक्षिण में हम्बनटोटा बंदरगाह है। अब देखिए हम लोग समझते हैं srilanka, srilanka के निचले क्षेत्र में, देखिए एक चीज समझिएगा, हम तो इंटरनेशनल रिलेशन में आपको पढ़ाएंगे ही पढ़ाएंगे। srilanka के सबसे नीचे में हम्बनटोटा बंदरगाह है। अब देख लीजिए, हम स्क्रीन पर आपको जूम करके फिगर भी भेज, देख, दिखा रहे हैं। <clears throat> ये बंदरगाह पर चाइना कब्जा कर रखा है, ये अधिकार कर लिया, अभी चाइना इस पर यहाँ अपना धाक जमा लिया, ठीक है। क्यों ऐसा करना चाहता? चाइना चारों तरफ से इंडिया को घेरना चाह रहा था, तीनों तरफ से इंडिया को घेरना, इधर तो घेर ले है पहले से, इधर पाकिस्तान, इधर इधर, मतलब चारों तरफ से इंडिया को घेरने चाह रहा है। अभी म्यांमार में हाल फिलहाल में यहाँ सरकार पलट हो गया, तख्ता पलट हो गया है, तो यहाँ चाइना का ही कहीं ना कहीं चाइना भी यहाँ सपोर्ट यहाँ घुस जाएगा, तो जो है चारों तरफ से करना चाहता है। अब एक देखिए, एक चीज देखिए, यहाँ आपका कोको द्वीप पर कब्जा है, यहाँ हम्बनटोटा, srilanka के हम्बनटोटा बंदरगाह पर कब्जा है। इसके बाद यहाँ जो है आपका पाकिस्तान, यहाँ पाकिस्तान पड़ जाता तो पाकिस्तान में यहाँ किस ग्वादर बंदरगाह पर उसका अधिकार है। तो देखिए ये अगर हम ऐसे मिला देंगे, इस तरह का मिला देंगे तो क्या हो जाएगा, मोतियों की हार। तो यूपीएससी क्वेश्चन पूछिए कि मोतियों के हार से आप क्या समझते हैं, मेंस का क्वेश्चन था, मोतियों के हार से आप क्या समझते हैं। ये चाइ-, ये चाइना मतलब घेरने के प्रयास कर रहा है और घेर भी लिया है, ठीक है, घेर भी लिया, हमें उसका जवाब देना चाहिए, हमें समझना चाहिए। हम इसको भी जब हमारा, हमको जब घेर लिया तो इसका भी तो कोई शत्रु होगा, चाइना का भी तो कोई शत्रु होगा, तो उसको घेर लेंगे। उसे जैसे मंगोलिया से उसका संबंध खराब है तो हम मंगोलिया को घेरेंगे, वहां अपना सेना अड्डा स्थापित करेंगे, समझे कि नहीं। लेकिन हम लोग क्या होता है, हम लोग फॉरेन पॉलिसी जो है, हमारे भारत की फॉरेन पॉलिसी बहुत धीमी गति से चलता है। वैसे हम लोग तुरंत क्विक एक्शन नहीं उठा लेते हैं, लेते हैं जब उधर थोड़ा मामला सुगबुगाता है तो हम लोग एक घुसते हैं उसमें, पहले हम लोग सतर्क होके नहीं चलते हैं, ठीक है। तो इस बंदरगाह पर चाइना अधिकार कर लिया और यहाँ से व्यापार करना वो जो है मोतियों के हार का एक भाग बन गया है, ठीक है। और srilanka से चाय का ज़्यादा निर्यात होता है, भारत में सबसे ज़्यादा चाय पीता है आदमी, इतना ढका ढका लौटा लौटा चाय पी जाता है आदमी इतना भारत में, वो चाय पीते रहता है एकदम, उसको च-, चाय जो है पता नहीं क्या हो गया है, इतने कटी बच्चा सब, इतने कटी बच्चा सब चाय पीता है, उसको लगा देगा दूध हुआ की जगह पर चाय ये पिएगा, मारेगा ढका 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 पीते रहेगा चाय। तो <clears throat> चाय, अब यहाँ से चाय कैसे उत्पादन होता है, ये जो पहाड़वा है ना, यहाँ पहाड़वा जो पश्चिमी घाट का विस्तार पहाड़वा जो है, यहीं चाय का उत्पादन होता है, ठीक है। और यहाँ मुख्यतः दो भाषा सिंहली और आपका ये सिंहली और तमिल और सिंहली बोले जाते हैं। तमिल कहाँ बोले जाते हैं, तो जाफना के क्षेत्र में तमिल बोले जाते हैं, और वहीं तमिल में ही लिट्टे, लिट्टे रहते थे, वही तमिल के क्षेत्र का ही, क्षेत्र से ही संबंधित था लिट्टे का। लिट्टे क्या थे हम उनको अगला वीडियो में बताएंगे, इंटरनेशनल रिलेशन, जब srilanka और भारत का इंटरनेशनल रिलेशन, इसके बाद जो वीडियो आएगा, पांचवा नंबर वीडियो जो आएगा, उसमें इंटरनेशनल रिलेशन के बारे में चर्चा करेंगे। इसके बाद हम लोग विस्तार से पढ़ेंगे उसमें, ठीक है। तो srilanka के बारे में हम लोग यही समझे, srilanka, srilanka के बारे में बार बार रिवीजन कीजिएगा। अगर आप हम स्क्रीनशॉट तो आप ले ही लिए होंगे, और srilanka जो है कुछ कोई ऐसा नहीं है जो कि इसमें एक भी पॉइंट छोड़े, हम एक भी पॉइंट नहीं छोड़े। कोलंबो बंदरगाह हो गया, हम्बनटोटा बंदरगाह हो गया, जाफना वगैरह हो गया, सारा बता दिए हम, ठीक है। तो अब नेक्स्ट वीडियो में आपको हम इंटरनेशनल रिलेशन में, इंटरनेशनल रिलेशन के बारे में चर्चा करेंगे। तो बस आज इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे जाने की इजाज़त दीजिए दोस्तों। और आप उम्मीद करते हैं आप ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, भगवान से, अल्लाह से, गॉड से सबसे दुआ मांगते हैं कि आप सदा फलते फूलते रहिए और मुझे भी बढ़ने की इजाज़त दीजिए, आपका आशीर्वाद रहे। Thank you, धन्यवाद, नमस्कार। जो जो नए कहें वो भी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।